क्या आपके घर के आसपास भी कोई टाइल तोड़ने वाला नहीं मिल रहा है आपको, या फिर आप पैसे बचाना चाहते हैं? अगर हाँ, तो आज का वीडियो है खास आप ही के लिए, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी आसान टेक्निक की जिसकी मदद से आप अपने घर की टाइलें बिना किसी मदद के कुछ ही देर में तोड़ सकते हैं। तो चलिए करते हैं शुरू से शुरू। तो टाइल तोड़ने के लिए सबसे पहले आपको किसी एक टाइल को ढीला करना होता है और इसे ढीला करने के लिए आपको छेनी और हथौड़े की मदद लेनी होगी। तो सबसे पहले आप इस टाइल के किसी भी जोड़ पर या किसी भी एक कॉर्नर पर छेनी की मदद से हथौड़ी को मारिए। आप देखेंगे कि कुछ ही देर में आपकी जो टाइल है वो थोड़ी-थोड़ी टूटना शुरू हो जाएगी, थोड़ी-थोड़ी ढीली होना शुरू हो जाएगी और उसके बाद आपको अपने हाथों से थोड़ा सा प्रेशर लगाना होगा और आप नोटिस करेंगे कि कुछ ही सेकंड में ये जो पूरी टाइल है वो आपके हाथ में आ जाएगी। टाइल के साथ सबसे बड़ी एक बात ये होती है कि टाइलें आपस में जुड़ी होती हैं, तो जब आप इस काम को करिएगा तो थोड़ा सा केयरफुल रहिएगा, क्योंकि जब एक टाइल टूटती है तो उसके साथ-साथ कई सारी टाइलें अपने आप टूटकर गिरने लगती हैं, जो कि एक अच्छी बात होती है। तो अगर आप अपने घर की टाइल्स खुद तोड़ रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि अपने हाथ में ग्लव्स पहन लें और अपने पैरों में जूते ज़रूर पहन लीजिएगा, क्योंकि जब टाइल्स टूटती हैं तो टूट-टूट के नीचे गिरती हैं और ये टाइलें जो होती हैं वो थोड़ी सी नुकीली होती हैं, आपको चोट पहुंचा सकती हैं। आई होप ये टेक्निक आपके ज़रूर काम आएगी। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बेशक कितने भी व्यस्त रहिए।